नमस्कार दोस्तों, मैं रीता स्वागत करती हूँ आपका Rita ji Bihari kitchen में। तो ये देखिए, ये बथुआ का साग है जो बहुत ही इसमें पौष्टिक पाया जाता है और इसमें जो खून की कमी रहती, रहता है, इसको खाने से वो भी ठीक हो जाता है और बहुत सा इसका मतलब ये दवाई है बीमारी का। तो आपको अगर कहीं मिल जाए या मार्केट में मिले, ऐसे गाँव में तो मिलता है तो सब लोग खाते हैं तो आप भी इसको बना के खाइए, इसका सब्ज़ी बहुत ही अच्छा लगता है और ये फ़ायदा भी करता है। तो चलिए आलू और बथुआ की सब्ज़ी बनाते हैं। तो यहाँ पर हम आलू को देखिए काट लिए हैं अच्छी तरीके से, एक टमाटर लिए हैं, एक इंच अदरक है। यहाँ पर देखिए तीन से चार हम हरा मिर्च लिए हैं और तीन चार कलियाँ लहसुन के लिए इसको भी छील के काट लिए हैं और दो प्याज लिए हैं, प्याज को भी छोटा छोटा काट लिए हैं। और यहाँ पर कढ़ाई चढ़ा दिए हैं, कढ़ाई में डाल दिए हैं तेल और आधा चम्मच जीरा। और जीरा देखिए हमारा पक चुका है। यहीं पर कटा कटा हुआ मिर्च और लहसुन डाल देंगे और देखिए इसको एक बार मिला लेंगे। यहीं पर कटा हुआ प्याज भी डाल देंगे, इसको भी मिला लेंगे अच्छी तरीके से और थोड़ा सा इसको भूंज लेंगे ताकि अच्छी तरीके से पक जाए। यहीं पर अब हम कटा हुआ आलू डाल देंगे। इतना सब्जी तीन से चार जनों के लिए ठीक है, तो आप अपना फैमिली के अनुसार सब्जी मतलब आलू और बथुआ के साग, आलू बथुआ के साग ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए आलू को हम अच्छी तरीके से मिला लिए हैं, भूंज लिए हैं। तो आलू को अच्छी तरीके से गोल्डन करके भूंज लेंगे। यहाँ पर ये आलू हमारा लगभग भुंजा चुका है। यहीं पर हम आलू हमारा भुंजा चुका है, तो यहीं पर हल्दी पाउडर डाल देंगे। इसमें जो सूखा हुआ मसाला है वो हम डाल देंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर भी डाल दिया यहाँ पर। और थोड़ा सा इसमें हम आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिए हैं और कटा हुआ टमाटर भी डाल देंगे। टमाटर को यहाँ पर हम काट के डाले हैं, आप चाहे तो पीस के भी डाल सकते हैं, लेकिन इसके ऐसे डालने से मसाला में अच्छी तरीके से पक जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सारा हम मसाला और हर सब चीज़ को मिला लिए हैं। यहाँ पर नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, नमक को भी मिला लेंगे। नमक डालते ही हमारा मसाला और टमाटर बिल्कुल अच्छे तरीके से मिल जाएगा और पक भी जाएगा। और देखिए आलू तो हमारा आधा मतलब फिफ्टी परसेंट पक चुका है।
और फिर से मिला लेते हैं। यहीं पर हम बथुआ के साग को धो लिए, धो के थोड़ा छोटा छोटा काट लिए हैं। इसको भी कढ़ाई में डाल देते हैं, इसको भी मिला लेंगे। और इतना आसानी तरीके से जल्दी से ये सब्जी बन के आपको तैयार हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। और खाने में भी बहुत टेस्टी होता है और सेहत के लिए भी तो अच्छा होता है, बहुत अच्छा होता है। तो आप भी बनाइए और खाइए ये सब्जी, पूरे फैमिली को खिलाइए, क्योंकि ये हर हमेशा नहीं मिलता है, इसका सीज़न होता है उसी समय मिलता है। और यहाँ पर देखिए हम अच्छे तरीके से मिला लिए और इसको झाँक देते हैं, क्योंकि इसको झाँकने से थोड़ा सा इसमें पानी जैसा आ जाता है। तो सब्जी में आप पानी कम ही डालें, क्योंकि इसमें भी पानी निकलता है। अगर आपका सब्जी इसी के पानी में सीज जाता है तो ठीक है, अगर नहीं सीजता है तब थोड़ा सा पानी इसमें डाल सकते हैं। पर देखिए हम सब्जी को उघार लिए हैं, इसमें थोड़ा बहुत देख सकते हैं आप कढ़ाई में पानी आ गया है। और यहाँ पर हम अदरक डालना भूल गए थे, तो अदरक को यहाँ पर हम कद्दूकस करके डाल देते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा सब्जी बनके तैयार हो गया है। आप भी बनाइए और खाइए। थोड़ा सा और ये पकेगा, देखिए इसको हम झाँक के पका लेते हैं, लेकिन अच्छे से तरीके से मिला लेते हैं, क्योंकि इसमें अभी पानी थोड़ा है, तो इसी पानी अगर अच्छा लगा हो आपको तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि जब भी हम ऐसा वीडियो डालें तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और यहाँ पर देखिए हम थोड़ा सा आधा कप जो होता है, आधा कप इसमें पानी डालें और इसको दस मिनट के लिए झाँक देंगे एकदम धीमी आंच करके, तो जब तक हमारा सब्जी बन जाएगा। चलिए लगभग दस मिनट हो गया है। देखिए हमारा सब्जी कितना अच्छा बन के तैयार हो गया। तो आप चाहे तो रोटी चावल ये भी आप खाते हैं उसके साथ खा सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी है और बहुत आसानी तरीके से भी बन गया है, देख सकते हैं आपको। आप लोग देखिए कोई मेहनत इसमें नहीं लगा। ये सब्जी बहुत ही फ़ायदा होता है। आप चाहे तो इसका साग या सब्जी या दाल भी इसका बनता है, बहुत सारा रेसिपी बनता है, आप इसको बना के खा सकते हैं। तो चलिए हमारा सब्जी हो गया है, तो इसको उतार लेते हैं। चलिए हमारा सब्जी बन गया है। तो चलिए वीडियो अगर अच्छा लगा हो आपको तो लाइक कर दीजिएगा। हमारा सब्जी बन के तैयार हो गया है, देख सकते हैं आप। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। देखिए हमारा आलू।